आज Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो दोस्तों, प्रश्न है, सिद्ध कीजिए कि साइन पाँच ए बराबर पाँच गुणे साइन ए माइनस बीस गुणे साइन ए की घात तीन यानी साइन क्यूब ए प्लस सोलह गुणे साइन की घात पाँच ए। तो चलिए देखते हैं इस प्रश्न का हल कैसे होगा। यहाँ पे हमको क्या दिया है, ये है हमारा बायां पक्ष, ये है हमारा दायां पक्ष। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, बायां पक्ष और दायां पक्ष को बराबर दिखाएंगे। तो यहाँ पे मैं बायां पक्ष लेता हूँ, तो बायां पक्ष है हमारा साइन का पाँच ए। अब मैं इसको क्या लिखूँगा, साइन पाँच ए को मैं लिखूँगा तीन ए प्लस दो ए। ऐसा इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि हमारा अभी आगे बनेगा sine of A plus B, वहाँ पे sine three A cos three A sine two A cos two A और उनका फार्मूला हमको पता है, लिख सकते हैं, तो इसलिए बन रहा है। तो अब यहाँ पे हम देखें sine of A plus B का सूत्र यहाँ पे हम अप्लाई कर देंगे, तो वो क्या होता है, sine A cos B plus cos A sine B. तो अब यहाँ पे देखें तो ये क्या हो जाएगा, साइन तीन ए कॉस का दो ए प्लस कॉस का तीन ए साइन का दो ए। अब साइन तीन ए का हमको फार्मूला पता है, साइन तीन ए का जो फार्मूला होता है वो क्या होता है हमारा, तीन साइन ए माइनस चार गुणे साइन के घात तीन ए, ये होता है। और हम यहाँ पे कॉस दो ए का फार्मूला लिखेंगे, वो भी साइन के पद में, तो ये क्या होता है, वन माइनस दो साइन स्क्वायर ए, ये हो गया प्लस। अब यहाँ पे कॉस तीन ए का हमको सूत्र पता है, वो क्या होता है, चार गुणे कॉस की घात तीन ए माइनस तीन कॉस ए। अब साइन दो ए का लिखेंगे, साइन दो ए का फार्मूला क्या होता है, साइन दो ए का फार्मूला दो साइन ए कॉस ए, ये हो गया। इतना इतना समझ में आया। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, ये इतना आ गया, अब इसको मैं लिखूँगा यहाँ पे तीन साइन ए माइनस चार गुणे साइन की घात तीन ए, ये हो गया, गुणे वन माइनस दो साइन स्क्वायर ए, ठीक है, ये हो गया प्लस। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, आगे अगर मैं देखूँ तो यहाँ से मैं क्या करूँगा, ये हो गया यहाँ पे, यहाँ से मैं क्या करता हूँ, यहाँ से कॉमन ले लेता हूँ, ठीक है। तो अब जब यहाँ पे कॉस ए कॉमन ले लूँगा तो कॉस ए कॉमन लूँगा इस पूरे में, तो ये आ जाएगा कॉस ए, यहाँ पे क्या बचेगा चार गुणे कॉस स्क्वायर ए, और यहाँ पे बचेगा माइनस का तीन, और गुणा हो जाएगा दो साइन ए और कॉस ए, ये आया इतना। अब इसको फिर इतना पूरे को इतना ऐसे ही लिख दूंगा जैसे लिखा था, तीन साइन ए माइनस चार गुणे साइन की घात तीन ए गुणे आ जाएगा वन माइनस दो साइन की घात दो ए, ये हो गया प्लस। अब इस कॉस का कॉस में गुणा होगा तो क्या आएगा, कॉस की घात दो हो जाएगा, तो ये आ जाएगा कॉस स्क्वायर ए गुणे, और ये दो साइन ए, तो ये दो और ये साइन ए। अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, चार गुणे, अब हमको एक फार्मूला पता है कि sine square A plus cos square A क्या होगा, वन होगा। तो अगर मैं कॉस स्क्वायर ए को लिखूं तो इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, one minus sine square A से लिख सकता हूँ। तो one minus sine square A आ जाएगा ये, और माइनस का तीन, ये आ गया इतना, ठीक है। और यहाँ पे भी ये जो कॉस स्क्वायर है इसको भी मैं लिखूंगा साइन में। ऐसा इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि हमारा जो सिद्ध करने वाला है दायां पक्ष, उसमें सारे पद साइन के हैं, इसलिए मैं कॉस वाले पद को साइन में लिख रहा हूँ। तो ये आ जाएगा यहाँ से तीन साइन ए माइनस चार साइन की घात तीन ए और गुणे आ जाएगा वन माइनस दो साइन की घात दो ए प्लस दो साइन ए, और इस कॉस स्क्वायर ए को मैं लिखूंगा one minus sine square A, ठीक है। और ये आ जाएगा हमारा चार माइनस तीन कितना हो जाएगा एक, और चार का गुणा हो जाएगा ऋण साइन स्क्वायर ए में, तो आ जाएगा ऋण चार साइन स्क्वायर ए। अब हमको क्या करना पड़ेगा यहाँ पे, इसको बस हल कर लेंगे, गुणा करना है। तो अब यहाँ पे देखें तीन साइन ए का, तीन साइन ए का इन दोनों पद में गुणा होगा, फिर माइनस चार साइन की घात तीन ए का इन दोनों में, तो तीन साइन ए का वन में गुणा होगा तो तीन साइन ए आ गया, फिर गुणा होगा तो तीन दुन्ना छः और ये आ जाएगा साइन की घात तीन ए, फिर यहाँ पे वन का गुणा होगा तो ये आ जाएगा माइनस चार साइन की घात तीन ए, फिर माइनस माइनस का गुणा होगा तो प्लस और चार दूनी आठ, तो प्लस का आठ, और ये आ जाएगा साइन की घात कितना हो जाएगा, जुड़ जाएगा तो तीन दो पाँच यानी पाँच ए आ गया। अब यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो ये दो साइन ए का पहले वन में गुणा होगा तो क्या आएगा? दो साइन ए, फिर इस दो साइन ए का गुणा होगा साइन के घात दो ए में तो माइनस का दो साइन के घात तीन ए, और इसका पूरा गुणा करेंगे वन माइनस चार साइन स्क्वायर ए, ये आ गया। अब एक बार और गुणा कर लेंगे इन दोनों का, उसके बाद हमारा उत्तर आ जाएगा सिद्ध करने वाला। तो ये क्या आ जाएगा? तीन साइन ए माइनस छः गुणे साइन की घात तीन ए और माइनस चार गुणे साइन की घात तीन ए प्लस आठ गुणे साइन की घात पाँच ए। अब इस दो साइन ए का गुणा होगा वन माइनस चार में, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा ये? दो साइन ए और ये चार दूनी आठ तो ऋण आठ और साइन ए गुणे साइन की घात दो ए तो आ जाएगा साइन की घात तीन ए, ये हो गया। फिर इसका गुणा होगा इसमें इसमें तो ये आ जाएगा ऋण दो साइन की घात तीन ए और ऋण ऋण का गुणा हो जाएगा तो प्लस का आठ साइन की घात पाँच ए हो जाएगा। अब यहाँ पे मैं देखूँ तो ये तीन साइन ए और ये दो साइन ए जुड़ जाएगा, कितना आ जाएगा? पाँच साइन ए, ठीक है। और मैं यहाँ पे देखूँ तो छः चार दस, दस आठ अट्ठारह और दो बीस, तो ऋण का बीस साइन की घात तीन ए आ गया। बाकी ये आठ गुणे साइन की घात पाँच है, ये आठ गुणे साइन की घात पाँच है, जुड़ जाएगा तो आठ आठ सोलह गुणे साइन की घात पाँच है। और यही हमारा क्या है, यही हमको सिद्ध करना था, ये हो गया हमारा दायां पक्ष। तो उम्मीद करता हूँ आपको प्रश्न समझ में आया होगा। धन्यवाद।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।